ओम शंती, 13 अप्रल, साकार मुरली, मीठे बच्चे, तुम्हें योग बल से इस खारी चैनल को पार कर घर जाना है, इसलिए जहां जाना है, उसे याद करो, इसी खुशी में रहो, कि हम अभी फकीर से अमीर बनते हैं। प्रश्न, देवी गोणों की सबचेक्ट पर जिन बच्चों का ध्यान है, उनके निशानी क्या होगी, उत्तर, उनकी बुद्धि में रहता, जैसा कर्म हम करेंगे, हमको देख दूसरे करेंगे, कभी किसी को तंग नहीं करेंगे, उनके मुक से कभी उल्टा सुल्टा शब्द नहीं निकलेगा, मंसा, वाचा, कर्मणा किसी को दुख नहीं देंगे, बाप समान सुख देने का लक्ष है, तब कहेंगे देवी गोणों की सबजेक्ट पर ध्यान है, ओम शैन्ती, मीठे मीठे रूहानी बच्चों प्रती रूहानी बाप समझा रहे हैं, याद की यात्रा का अर्थ भी बच्चे समझते होंगे, भक्ति मार्ग में भी सब देवताओं को, शिबाबा को याद करते हैं, पर यह पता नहीं था कि याद से ही विक्कर्म विनाश होंगे, बच्चे जानते हैं, बाप पतीत पावन है, वही पावन बनाने की युक्ति बताते हैं, आत्मा को ही पावन बनना है आत्मा ही पतीत बनती है बच्चे जानते हैं भारत में ही बाप आकर याद के यात्रा सिखलाते हैं और कहां भी सिखला न सके जुस्मानी यात्रा आए तो बच्चों ने बहुत की है यहा यात्रा सिर्फ एक बाप ही सिखला सकते है अब तुम बच्चों को बाप ने समझाया है, माया के कारण सबकी बुद्धी को बेसमझी का ताला लगा हुआ है, अभी बाप द्वारा तुमको मालुम पड़ा है, कि हम कितने समझतार, धन्वान और पवित्र थे, हम सारे विश्व के मालिक थे, अब हम फिर बन रहे हैं, ब कितनी बड़ी बेहत की बाच्चाही देते हैं, लौकिक बाप करके लाग करोड देंगे, यहां तो मीठा बेहत का बाप, बेहत की बाच्चाही देने आये हैं, इसलिए तुम यहां पढ़ने आये हो, किसके पास, बेहत बाबा के पास, बाबा अक्षर, मम्मा से भी मीठा है बल मम्मा पालना करती है, परंतो बाप फिर भी बाप है, जिससे बेहद का वर्सा मिलता है, तुम सदा सुखी और सदा सुहागिन बन रहे हो, बाबा हमको फिर से क्या बनाते हैं, या कोई नई बात नहीं है, गायन भी है, सुब को अमेर था, रात को फकेर था, तुम भी सुब में अमेर और फिर बेहद रात में फकेर बन जाते हो, बाबा रोज रोज स्मृत दिलाते हैं, बच्चे कल तो तुम विश्व के मालिक अमेर थे, आज तुम फकेर बन पड़े हो, अब फिर सुब आती हैं तो तुम अमेर बन जाते हो, कितनी सहज बात है, तुम बच् खुशी होनी चाहिए अमिर बनने की ब्रामढों का दिन और ब्रामढों की रात अब दिन में तुम अमिर बन रहे हो और बननेंगे भी ज़रूर परंतो नंबर्वार पुरुशाड अनुसार बाब कहते हैं ये वह खारी चैनल है जिसे तुम ही पार करते हो योगबल से जहां जाना है उनके याद रहनी चाहिए हमको अब घर जाना है बाबक खुद आया है हमको लेने बहुत प्यार से समझाते हैं मीठे बच्चे तुम ही पावन थे 84 जन्म लेते लेते पतीत बने हो फिर पावन बनना है पावन बनने का और कोई उपाई नहीं तुम जानते हो पतीत पावन आते हैं और तुम उनकी मत पर चल पावन बनते हो तुम बच्चों को बहुत खुशी होती है कि हम यह पद पाएंगे बाप कहते हैं तुम 21 जन्मों के लिए सदा सुखी बनेंगे बाप सुखदाम का है जिसने तुमको पांच विकारों रूपी पिंजडे में डाला है बाप आकर निकालते हैं जितना जो बाप को याद करते हैं उतना औरों को भी परिचे देते हैं याद न करने वाले दे अभिमान में होंगे वहां न बाप को याद कर सकते न बाप का परिजय दे सकते हैं हम आत्मा भाई भाई है घर से यहां आये हैं बिन बिन पाड बजाने सारा पाड कैसे बचता है यह भी तुम्हारी बुद्धी में है जिनको पक्का निश्य है वहां आकर यहां रिफ्रेश होते है या कोई ऐसी पढ़ाई नहीं है जो तुमको टीचर के साथ ही रहना है नहीं अपने घर में रहते भी पढ़ाई कर सकते हो सिर्फ एक हफ़ता अच्छी तरह समझो फिर ब्रामनिया कोई को एक मास में कोई को छे मास में कोई को बारा मास के बाद ले आती है बाबा कहते हैं निश्य हुआ और भागा, राखे भी बांधनी है कि हम विकार में नहीं जाएंगे, हम शिबाबा से प्रतिग्या करते हैं, शिबाबा ही कहते हैं बच्चों तुमको निर्विकारी जरूर बनना है, अगर विकार में गए तो की कमाई चट, सौ गुणा डंड पढ़ जाएगा, 63 जन्मत तुमने गोते खाए, अब कहते हैं पवित्र बनो, मेरे को याद करो, तो तुम्हारे पाप भस्म हो जाएंगे, आत्मा भाई-भाई है, किसके नाम रूप में फसना नहीं है, अगर कोई regular नहीं पढ़ता है, तो जल्दी में नहीं ले आना चाहि भल, बाबा कहते हैं, एक दिन में भी तेर लग सकता है, परन्तो समत से भी काम लेना है, तुम ब्रामन हो, सबसे उत्तम, यह तुम्हारा बहुत उचा कुल है, वहाँ कोई सत्संग आदे होते नहीं सत्संग भक्ति मार्ग में होता है, तुम जानते हो सत्का संग तारे, सत्का संग मिलता ही तब है, जब सत्यूग की स्थापना होनी होगी यहां किसी की बुद्धी में नहीं आता क्योंकि बुद्धी को ताला लगा हुआ है अब सत्युग में जाना है सत्का संग मिलता ही है पुरुशोत्म संगम युग पर वहां गुरु लोग तो संगम युगी है नहीं बाबा जब आते हैं तो बेटा बेटा कह बुलाते हैं उन गुरु लोगों को तुम बाबा थोड़े कहेंगे एकदम बुद्धी को गुद्रेश का ताला लगा हुआ हैं बाबा आकर ताला खुलते हैं बाबा देखो कितने युक्ति रचते हैं कि मानुश्य आकर हीरे जैसा जीवन बनाए मैगेजिन किताब आदे छपाते रहते हैं बहुतों का कल्यान हो तो बहुतों की आशिरवात भी मिलेगी प्रजा बनाने का पुर्शार्थ करना चाहिए अपने को बंदन से छुडाना चाहिए शरीर निर्वा अर्थ सर्विस तो जरूर करनी है इश्वरी सर और सुब और शाम को उस समय सबको फुर्सत है जिसके साथ तुम लौकिक सर्विस करते हो उनको भी परीचे देते रहो कि तुमको दो बाप है लौकिक बाप सबका अलग है पार लौकिक बाप सबका एक है वह सुप्रीम है बाबा कहते हैं मेरा भी पार्थ है अब तुम ब्रुकूटी के बीच चमकता है अजब सितारा वह अकाल तक्त भी है आत्मा को कभी काल नहीं खाता वह सिर्फ मैली और साफ होती है आत्मा का तक्त शोपता भी ब्रुकूटी के बीच में है तिलक की निशानी भी यहां देते हैं बाब कहते हैं, तुम अपने को आपे ही राज तिलग देने के लायक बनाओ, ऐसे नहीं कि मैं सब को राज तिलग दूँगा, तुम अपने को दिलाओ, बाबा जानते हैं कौन बहुत सर्विस करते हैं, मैगेजिन में भी लिखत बहुत अच्छी आती हैं, साथ-साथ योग की महनत भी करनी हैं, जिससे विकर्म बिनाशों, दिन प्रति दिन तुम अच्छे राज योगी बन जाएंगे, समझेंगे, जैसे कि अब शरी छूटा है, हम चली जाते हैं, सुक्ष्म वतन तक तो बच्चे जाते हैं, मुल वतन को भी अच्छी तरह जानते हैं, कि हम का घर है, मनुश्य शांती धाम के लिए ही भक्ति करते हैं, सुक्धाम का तो उनको मालुम ही नहीं है, स्वर्ग में जाने की सिक्षा, तो कोई दे नहीं सकते, बाप के सुवाई, यहां है प्रवरत्ति मार्ग, दोनों को मुक्ति धाम में जाना है, वो लोग उल्टा रास् आते हैं, जाता कोई भी नहीं है, सभी को पिछाडी में बाप लें, यहां उनकी ड्यूटी है, कोई अच्छी रिती पढ़ाज भाले लेते हैं, बाकी सब कैसे पढ़ेंगे, वह जिसे नमबरवार आते हैं, वैसे नमबरवार जाएंगे, उन बातों में जास्ती समय याद करने के भी फुर्सत नहीं मिलती हैं, फिर इसमें समय क्यों विस्ट करते हो, यह तो निश्य हैं, कि बेहत कबाप, टीचर गुरु भी है, फिर दूसरे कोई को याद करने की जरूरत नहीं है, तुम जानते हो, कल पहले भी श्रीमत पर चलकर पावन बने थे, गड़ी गड़ी चक्र भी फिराते रहो, तुमारा नाम है स्वदर्शन चक्रधारी, नार रहिट का मिसाल, ग्यान सागर से तुम है भरने में देरी नहीं लगती, थाली होने में देरी लगती है, तुम हो मीठे सिकिलदे बच्चे, क्योंकि कल्प के बाद आकर मिले हो, यह पक्का निश्य चाहिए, हम 84 चन्मों के बाद फिरसे आकर बाप से मिले है, बाप कहते हैं, जिसने पहले भक्ती की है, वही पहले ज्ञान लेने के लायक भी बने है, क्योंकि भक्ती का फल चाहिए, तो सदेव, अपने फल अत्वा वरसे को याद करते रहो, फल अक्षर भक्ती मा का है वर्सा ठीक है बेहद बाप को याद करने से वर्सा मिलता है और कोई उपाई नहीं भारत का प्राचीन योग मशूर है वह समझते हैं हम भारत का प्राचीन योग सिखते हैं बाबा समझाते हैं वह ड्रामा अनुसार हठियोगी बन जाते हैं राजयोग अब तुम सिखते हो, क्योंकि अब संगम यूग है, उनों का धर्म अलग है, वास्तों में उनको गुरू करना नहीं चाहिए, परन्तु यह भी ड्रामा अनुसार फिर भी करेंगे जरूर, तुम बच्चों को अब राइटियस बनना है, रिलिजिन में ही ताकत है, तुमको जो मैं देवी देवता बनाता हूँ, यह धर्म बहुत सुख देने वाला है, मेरी ताकत भी उनको मिलती है, जो मेरे से योग लगाते है, तो बाप जो खुद धर्म स्थापन करते हैं, उनमें बहुत ताकत है, तुम सारे विश्व के मालिक बन जाते हो, बाप इस धर्म की महिमा करते हैं, कि इसमें बहुत माइट है, ओलमाइटी बाबा से माइट बहुतों को मिलती है, वासों में माइट सबको मिलती है, परंटु नमबरवार, तुमको जितनी माइट चाहिए, उतनी बाबा से लो, फिर देवी गुन की सबजेक्ट बीचाहिए, किसको तंग नहीं करना, दुख नहीं देना, ये कभी किसी को उल्टा सुल्टा शब्द नहीं कहते, जानते हैं, जैसा कर्म मैं करूंगा, मुझे देख और भी करेंगे, आसुरी गुनों से देवी गुनों में आना है, देखना है, हम किसको दुख तो नहीं द कुछ न कुछ भूले होती जरूर है, वह अवस्था तो अंत में ही आएगी, जो मन्सा वाचा कर्मा किसी को दुख न देवे, इस समय हम पुर्शार्थी अवस्था में है, हर बात नंबरवार पुर्शार्थ अनुसार होती है, सभी पुर्शार्थ सुख के लिए ही करते हैं, परंतु बाप वेगर कोई सुख दे न सके, देखा जाता है, सोमनात के मंदिर में कितने हीरे जवारत थे, वह सब कहां से आए, कैसे सहुकार बने, सारा दिन इस पढ़ाई के चिंतन में रहना चाहिए, ग्रिहस्त वैभार में रहा, कमल पुष्प समान पवित्र बनना है, तुमने यह पुर्शार्थ किया है, तब तो माला बनी है, कल्प कल्प बनती रहती है, माला किसका यादगार है, यहा भी तुम जानते हो, वह तो माला का सिमरन कर बहुत मस्थ हो जाते हैं, बक्ती में क्या होता है, और ग्यान म क्या होता है या भी तुम ही जानते हो तुम किसको भी समझा सकते हो पुर्शार्ट करते करते आखरीन पिछाड़ी की विजल्ट कल पहले मौफिक निकल आएगी हर एक अपनी जाज करते रहे तुम समझते हो हमको यह बना है पुर्शार्ट की मार्जिन मिली है नंबरवार आप भी तुम्हारा स्वागत करते हैं, तुम बच्चे जो स्वागत करते हो, उनसे जास्ती बाप तुम्हारा स्वागत करते हैं, बाप का दंदा ही है, तुम्हारा स्वागत करना, स्वागत मनस सदगती, यह सबसे उचा स्वागत है, तुम सबका स्वागत करने बाप आते ह अच्छा, मीठे मीठे सिकिलदे बच्चो प्रती, मात पिता, बाब दादा का याद प्यार और गुद मॉनिंग, रूहानी बाब की रूहानी बच्चों को नमस्ते, रूहानी बच्चों की रूहानी बाबा को याद प्यार गुद मॉनिंग और नमस्ते, धार्णा के लिए पहली पॉइंट, बहुतों की आशिर्वाद लेने के लिए कल्यान कारी बनना है, शरीर निर्वा अर्थ कर्म करते भी अपने को बंधन से मुक्त कर, सुब शाम इश्वरी सर्विस जरूर करनी है, दूसरी पॉइंट, दूसरी बातों में अपना समय वेस्ट न कर, बाप को य देने का ही पुर्शार्थ करना है, वर्दान, हद की इच्छाओ को छोड़, अच्छा बनने वाले, इच्छा मात्रम अविद्या भव, विस्तार है, मन में कोई भी हद की इच्छा होगी, तो अच्छा बनने नहीं देगी, जैसे धूप में चलते हो, तो परच्छाई आग ऐसे ही इच्छा अकर्शित कर रूलाने वाली है, उसे छोड़ दो, तो वहाँ पीछे पीछे आएगी, मांगने वाला कभी भी संपन नहीं बन सकता, कोई भी हद की इच्छाओ के पीछे भागना ऐसे है, जैसे म्रगत रिश्णा, इससे सदा बच कर रहो, तो इच्छा मात मविध्या बन जाएंगे, स्लोगन अपने स्रेष्ट कर्म वा स्रेष्ट चलन द्वारा, दुआओ जमा कर लो, तो पहाड जैसे बाद भी, रोई के समान अनुभव होगी, ओम शांती. झाल, तो पुआ हो इच्छा बन लाएंगे, स्लोगत शीक्षा मात बनक міिवा होगी, ते जड़ किया क्तित,। लब आओे मैं। चलन जाएंगे, स्लोगत बज़ with this.